जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम सुनेंगे महापुण्यदायक गणेश चतुर्थी की व्रत कथा, जो इस प्रकार है। एक बार भगवान शंकर और माता पार्वती नर्मदा नदी के निकट बैठे थे। वहां देवी पार्वती ने भगवान भोलेनाथ से समय व्यतीत करने के लिए चौपड़ खेलने को कहा। भगवान शंकर चौपड़ खेलने के लिए तैयार हो गए, लेकिन संकट की स्थिति यह थी कि वहां पर कोई हार जीत का निर्णय करने वाला नहीं था। भगवान शिव ने जब यह शंका प्रकट की तो माता पार्वती ने तुरंत ही अपनी शक्ति से वहीं पर घास के तिनकों से एक बालक का सृजन किया और उसे निर्णायक बना दिया। तीन बार खेल हुआ और तीनों बार ही माता पार्वती ने बाजी मारी, लेकिन जब निर्णायक से पूछा गया तो उसने भगवान शिव को विजयी घोषित कर दिया। इससे माता पार्वती बहुत ही क्रोधित हुईं और उन्होंने बालक को एक पैर से अपाहिज होने एवं वहीं कीचड़ में दुख सहने का श्राप दे दिया। बालक ने विनम्रता से कहा कि हे माता, मुझे इसका ज्ञान नहीं था, मुझसे अज्ञानतावश ये भूल हुई है, मेरी भूल माफ कर दें और मुझे इस नरक के जीवन से मुक्त होने का रास्ता दिखाएं। बालक की याचना से माता पार्वती का मातृत्व जाग उठा और उन्होंने कहा कि जब यहाँ नाग कन्याएं गणेश पूजन के लिए आएंगी तो वे ही तुम्हें मुक्ति का मार्ग भी सुझाएंगी। ठीक एक साल बाद वहां पर नाग कन्याएं गणेश जी का पूजन करने के लिए आईं। उन नाग कन्याओं ने बालक को श्री गणेश के व्रत की विधि बताई। इसके पश्चात बालक ने बारह दिनों तक भगवान श्री गणेश जी का व्रत किया तो गणेश जी ने प्रसन्न होकर उसे ठीक कर दिया, जिसके बाद बालक शिव धाम पहुंच गया। जब भगवान शिव ने वहां पहुंचने का माध्यम पूछा तो बालक ने भगवान गणेश के व्रत की महिमा कही। उन दिनों भगवान शिव माता पार्वती में भी अनबन चल रही थी। मान्यता है कि भगवान शिव ने भी गणेश जी का विधि विधान से व्रत किया, जिसके बाद माता पार्वती स्वयं उनके पास चली आईं। माता पार्वती ने आश्चर्यचकित होकर भोलेनाथ से इसका कारण पूछा तो भोलेनाथ ने सारा वृत्तांत माता पार्वती को कह सुनाया। माता पार्वती को पुत्र कार्तिकेय की याद आ रही थी तो उन्होंने भी गणेश का व्रत किया, जिसके फलस्वरूप कार्तिकेय भी दौड़े दौड़े चले आए। कार्तिकेय से फिर व्रत की महिमा विश्वामित्र तक पहुंची। उन्होंने भी ब्रह्म ऋषि बनने के लिए यह व्रत रखा।
तत्पश्चात गणेश जी के व्रत की महिमा समस्त लोकों में सबसे लोकप्रिय हो गई। कुल मिला के इसका निष्कर्ष ये है कि भगवान श्री गणेश विघ्नहर्ता हैं और उनका विधि पूर्वक व्रत पालन किया जाए तो व्रती की सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो बोलो गणेश भगवान की जय। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।